ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class Hamesha aapke sath। जो भी दोस्तों अब तक कंटेंट आपको strength of material का पढ़ाया गया है उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, फोटोकॉपी करा सकते हैं। चलिए दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं moment of inertia. Inertia क्या होता है दोस्तों? inertia होता है जड़त्व, जो कि स्टेट रेजिस्टेंस है अपनी एक तरह से। जो भी कोई पिंड या वस्तु है अपनी प्रारंभिक अवस्था में रहना चाहती है। यदि कोई वस्तु सामान्य रूप से रखी हुई है तो स्थिर रहना चाहती है, और यदि वो गतिमान है तो वो गतिमान ही रहना चाहती है। इस प्रकार दोस्तों ये inertia कार्य करता है। Moment of inertia दोस्तों ये जड़त्व आघूर्ण है, घूर्णन है दोस्तों किसी वस्तु का। Moment of inertia of area ये दो प्रकार का होता है, moment of inertia of area और moment of inertia of mass. ये moment of inertia two D होता है दोस्तों, जो area का होता है, area टू डायमेंशन है, इसलिए इसे टू डी भी कहते हैं, two dimension property. Second moment of area, इसे सेकंड moment of area के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें inertia ऊपर स्टेट रेजिस्टेंस है। इस प्रकार हम जानेंगे moment of inertia और moment of inertia of area और moment of inertia of mass. Moment of inertia three D, ये मास है जो दोस्तों थ्री डी प्रॉपर्टी है, क्योंकि तीन डायमेंशन होती है इसमें, एरिया टू डी प्रॉपर्टी है और ये थ्री डी प्रॉपर्टी है, इसलिए चलिए जानते हैं। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड डायग्राम में दोस्तों ये एक्स वाई जेड एक्सिस बनी हुई है। इसमें दोस्तों ये वाई और एक्स एक्सिस में कोई बॉडी रखी हुई है दोस्तों। अब ये बॉडी घूर्णन करती है दोस्तों, इसको हम घूर्णन कराते हैं एक्स अक्ष के सापेक्ष और वाई अक्ष के सापेक्ष, और इसी प्रकार दोस्तों परपेंडिकुलर एक्सिस है जेड, यहाँ भी इसको घुमाएंगे इस प्रकार दोस्तों। अब I X moment of inertia about X axis क्या होगा दोस्तों, Y square into D A, जैसा आप देख सकते हैं। इसलिए इसको सेकंड moment of inertia कहते हैं, क्योंकि एक बार moment of inertia में एक बार डिस्टेंस से गुना हो गया, इसका मोमेंट ले लिया, फिर दोबारा मोमेंट लेते हैं तो डिस्टेंस दो बार इसमें आती है इनटू करने के लिए, इसलिए इसे सेकंड moment of inertia कहते हैं। Moment of inertia to total area, अब दोस्तों हम ये moment of inertia ये स्ट्रिप ले रखी है हमने डी ए, बहुत छोटा एरिया है, क्योंकि अब इसका एक साथ हम मोमेंट नहीं निकाल सकते। मोमेंट निकालने के लिए दोस्तों एक फिक्स डिस्टेंस की आवश्यकता होती है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। मान लो ये एरिया है, इस पर फोर्स लग रहा है, तो इसके परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस होगी दोस्तों उस पर, जैसा आप देख सकते हैं इसमें, इसमें जो ये पॉइंट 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 पर लगे हुए हैं दोस्तों, बहुत सारे स्मॉल एरिया से बनकर बना हुआ है ये जो भी बॉडी है टू डी अपने पास।
अब इस बॉडी का आप moment of inertia निकालेंगे या मोमेंट ऑफ एरिया निकालेंगे, फर्स्ट सेकंड जो भी निकालोगे तो आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेते हैं, जैसा कि इसमें देख सकते हैं। तो अब इसमें से आप फिक्स कोई डिस्टेंस नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें से अलग-अलग प्रॉपर्टी पे अर्थात अलग-अलग डिस्टेंस पर जो एरिया है उससे भिन्न-भिन्न दूरी पर जो पिंड रखे हुए हैं उनका अलग-अलग मोमेंट निकलेगा दोस्तों। इसलिए हम क्या करते हैं, इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर देते हैं और इसका छोटे-छोटे टुकड़ों का moment of inertia निकाल लेते हैं। फिर इस प्रकार दोस्तों उन सब का जो moment of inertia किसी एक पॉइंट पर केंद्रित हो जाता है उसे सेंट्रोइड कहेंगे। ये प्रॉपर्टी आपको अगली वीडियो में बताएंगे। सेंट्रोइड किसी एक पॉइंट केंद्र पर ये जो केंद्रित हो जाएगी, वहाँ जाके जो हमें टोटल ऑफ moment inertia मिलेगा उस केंद्र पर केंद्रित मिल जाएगा दोस्तों। इस प्रकार हम छोटे-छोटे एरिया डिवाइड करके इसे सॉल्व करते हैं। अब moment of inertia x about x axis है दोस्तों ये, तो हम इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं। Integration y square dot d A, अर्थात अब पूरे जो ये आपको दे रखा है डायग्राम, इसका पूरा एरिया निकाल लोगे आप। एरिया निकालने के बाद moment of inertia निकलेगा इसका। इस प्रकार दोस्तों यदि आपको moment of inertia y axis निकालना हो तो आप जो वाई एक्सिस से निकालेंगे तो ये जो बॉडी है वाई एक्सिस, एक्सिस के अराउंड घूमेगी, घूर्णन होगा इसका, तो जो इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी दोस्तों वो एक्स होगी। इसलिए सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया है दोस्तों ये, तो इसलिए x square dot d A उसी छोटे एरिया का जो हमने एक छोटी सी स्ट्रिप ले रखी है उसका एरिया निकालेंगे और फिर उसका इंटीग्रेशन कर देंगे पूरा एरिया निकालने के लिए, और उसका मोमेंट हमें प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार हम दोस्तों ये moment of inertia निकालते हैं। इसके बाद दोस्तों एक्स और वाई दोनों एक्सिस हैं, ये जो आपको दिख रही है बॉडी या एरिया दिख रहा है इसके पैरेलल हैं दोस्तों, और जो जेड डायरेक्शन है अपनी ये उल्ली तरफ आ रही है, जैसा आप समझ सकते हैं perpendicular axis, Z axis perpendicular है इन दोनों के और एरिया के परपेंडिकुलर है, तो इसलिए I Z is equal to Z square dot D A, अर्थात आप देखेंगे जो कि जेड से ये एरिया है अपना जेड डिस्टेंस पर है, तो इसकी भी दोस्तों इसी प्रकार सेम आप प्रॉपर्टी लगाएंगे और ये perpendicular distance Z square dot D A लगा देंगे। तो जेड स्क्वायर को हम कैसे निकाल सकते हैं दोस्तों, जैसा कि ये ट्रायंगल हम देख सकते हैं, आप देख रहे हो ऊपर ये एक ट्रायंगल बन गया है, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, वो फॉर्मूला है पाइथागोरस प्रमेय से दोस्तों हम ये जेड स्क्वायर निकाल लेते हैं। अब इस प्रकार हम जेड स्क्वायर की वैल्यू रख देते हैं। वैल्यू रखने के बाद हमें इंटीग्रेशन ऑफ ब्रैकेट में x square plus y square का ये इनटू में डी ए, जो कि एलिमेंट्री स्ट्रिप है दोस्तों, या एरिया है एलिमेंट्री एरिया, इससे गुना हुआ है इसमें।
इसको हम दूसरे रूप से लिख सकते हैं अलग अलग तरीके से इंटीग्रेशन, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन और वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन। अतः दोस्तों हम कह सकते हैं कि ये जो हमने पहले देखा था, ये एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो रहा है दोस्तों और ये वाई स्क्वायर एरिया का हो रहा है। तो हमें जो moment of inertia एक्स अक्ष के अबाउट लेने पर और moment of inertia Y axis के अबाउट लेने पर जो प्राप्त होता है, उन दोनों का योग प्राप्त हो रहा है दोस्तों परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे। इसलिए I Z is equal to I Y plus I X, जिसे हम पोलर moment of inertia के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार दोस्तों moment of inertia निकालते हैं। जो ये पॉइंट आप देख रहे हो दोस्तों, जो अपन ने डी डी ए लिया है एरिया, जितना ये एक्स जो एक्सिस है जिसके अबाउट आप मोमेंट ले रहे हो, जितना दूर रहेगा उतना ही उसका moment of inertia ज़्यादा होगा और जितना करीब होगा उतना ही उसका moment of inertia उसके पास होगा। इस प्रकार आपने देख लिया दोस्तों, inertia स्ट्रेट रेजिस्टेंस है, moment of inertia, moment of inertia of area या second area of moment, second moment of area, ये टू डी प्रॉपर्टी है। Moment of inertia of mass ये थ्री डी प्रॉपर्टी है। अब मोमेंट कैसे निकाल रहे हैं दोस्तों, ये जो बॉडी आपको इमेजिनरी बॉडी ले रखी है, इसको आप एक्स अक्ष के सापेक्ष घुमा के देखेंगे और वाई अक्ष के सापेक्ष घुमाएंगे। इसी प्रकार दोस्तों इसको जेड अक्ष के, अब ये जो आप जेड अक्ष के सापेक्ष घुमाएंगे इसको, तो आप इसको इस तरह घूर्णन भी करा सकते हैं। एक तरह से आप समझ समझ सकते हैं कि इधर टॉर्क प्राप्त होगा, एक्स और वाई में बेंडिंग और इधर टॉर्क प्राप्त होगा। ये आपको आगे जाके पता चलेगा किस प्रकार मोमेंट आता है। अभी आप समझ लें कि एक्स एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट लेंगे दोस्तों, moment of inertia जो कि मोमेंट होता है एरिया का, सेकंड moment of area, इसलिए Y square dot D A ले लिया हमने। स्मॉल एरिया इसलिए लिया है क्योंकि हम इसे एक फिक्स एरिया की तरह कंसिडर नहीं कर सकते, क्योंकि ये अलग-अलग एरिया अलग-अलग डिस्टेंस पर हैं और इनका ये पॉइंट फिक्स नहीं हो सकता। इसलिए हम छोटे-छोटे स्मॉल एरियाओं का इंटीग्रेशन करके पूरे का moment of inertia निकाल सकते हैं आसानी से। जो इरेगुलर बॉडी हो किसी प्रकार की, तो आप इस प्रकार इसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इस प्रकार हम आई एक्स, आई वाई और आई जेड तीनों, यदि हम आई एक्स और आई वाई निकाल लें, उसके बाद आई जेड भी इन दोनों का समेशन होता है दोस्तों। अतः I Z is equal to I Y plus I X, जो कि पोलर moment of inertia के नाम से जाना जाता है। वीडियो को यहीं शॉर्ट करते हैं दोस्तों। पैरेलल एक्सिस थ्योरम और रेडियस ऑफ गायरेशन अगली वीडियो में पढ़ेंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Like share कर कर दोस्तों चैनल पर, पर प्यार बनाए रखें, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना कोई भी चैनल ग्रो नहीं कर सकता। इसलिए आप Like share और subscribe करते रहें दोस्तों। धन्यवाद।